Hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है स्टूडेंट्स। सो <clears throat> जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, हम लोग Target IAS 2021 में Current affairs को कवर अप कर रहे हैं स्टूडेंट्स। मैं बात करूं Current affairs की तो वो रहेंगे आपके March 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के इंपॉर्टेंट Current affairs <clears throat> जो आपके Prelims प्लस Mains पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करेंगे in the civil services examination 2021। Clear है? और हम लोग ये कोर्स को कवर अप कर रहे हैं बहुत ही अच्छे ढंग से विद द एक्सप्लेन्ड मैनर। <clears throat> और अगर मैं बात करूं स्टूडेंट्स, अभी तक का हमने March, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर को कवर अप कर लिया है और अभी हम लोग नवंबर 2020 के Current affairs को कवर अप कर रहे हैं। क्लियर है? और अभी तक के हमने दो सेशंस लगा चुके हैं नवंबर 2020 के Current affairs के ऊपर, और जो आज का हमारा सेशन इनकी लेक्चर नंबर 42 रहेगा वो भी आपका नवंबर 2020 के Current affairs पे ही रहने वाला है। क्लियर है? और अगर मैं एक अनाउंसमेंट करूं उन न्यू लर्नर्स के लिए जो आज मेरा पहली बार सेशन देख रहे हैं कि आप लोग ये सेशन देखने के बाद पिछले सेशंस को भी कवर अप कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाले हैं आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। क्लियर है? और एंड हर एक सेशन की PDF आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर है? तो आज का हमारा lecture number forty second on the November 2020 current affairs को स्टार्ट करते हैं। और अगर मैं अपने बारे में इंट्रोडक्शन दूँ तो students, myself Kanam Agarwal, I am the current affair mentor in the Abhimanyu IAS. Clear है? तो लीजिए मैं शुरू करता हूं हमारी आज की सबसे पहली न्यूज़ को, that is your expansion of emergency credit line guarantee scheme, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी जीएस पेपर 2 के लिए एंड जीएस पेपर 3 के लिए। क्लियर है? <clears throat> मैं शुरू कर सकता हूं। <clears throat> अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे क्या चीज़ है। तो union government has extended the emergency credit line guarantee scheme. तो यूनियन गवर्नमेंट जो मतलब अपनी सेंट्रल गवर्नमेंट है, उन्होंने एक्सटेंड कर दिया किस चीज़ को, क्रेडिट लाइन गारंटी स्कीम को इमरजेंसी के तौर पे, emergency credit line guarantee scheme. Clear है? बाय द वन मंथ, एक महीने के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है टिल द थर्टीएथ ऑफ नवंबर 2020 तक। क्लियर है?
और अगर बात की जाए और till such that an amount of 3 lakh crore is sanction under the scheme, यानी कि और such time that an amount of 3 lakh crore is sanction, या फिर आप ऐसा बोल सकते हो उस निर्धारित समय तक जब तक 3 लाख करोड़ रुपया सैंक्शन नहीं हो जाता emergency credit line guarantee scheme के अंतर्गत, ठीक है। यानी कि इन दिन, इन दोनों में से जो भी पहले होगा वहां तक हम लोग इसको एक्सटेंड कर दें, या तो एक महीना या फिर 3 लाख करोड़ एक पर्टिकुलर अमाउंट फिक्स कर दिया, यानी कि या तो पहला महीना हो जाए, एक महीना हो जाए, या फिर 3 लाख करोड़ का अमाउंट जो हमारा टारगेट है वो अचीव हो जाए। क्लियर है? तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट रहेगी। यहाँ पे लिखा गया कि जो ये स्कीम है आपकी, the scheme was launched as a part of Atmanirbhar Bharat Abhiyan package. Important रहेगा, याद रखें ये चीज़ ना प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहती है, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा गया कि जो emergency credit line guarantee scheme है स्टूडेंट्स, जो आप लोग पढ़ रहे हो ECLGS, ये किसके अंडर आ चुकी है, ये लॉन्च किसके अंडर की गई है, ये की गई है आत्मनिर्भर भारत अभियान पैकेज के अंडर। क्लियर है? और इसको कब अनाउंस किया गया था? अनाउंस किया गया था इन द मई 2020, मतलब 2020 में इसको अनाउंस कर दिया गया टू मिटिगेट द डिस्ट्रेस। क्यों डिस्ट्रेस, किसके कारण? Cause by the corona virus induced lockdown. जो कोविड नाइन्टीन के कारण डिस्ट्रेस हुआ था पूरे इंडिया के अंदर, लॉकडाउन के कारण जो डिस्ट्रेस हुआ था पूरे भारत के अंदर, तो वो चीज़ों को देखते हुए इसको अनाउंसमेंट किया गया था under the Atmanirbhar Bharat package अभियान। याद रखिएगा स्टूडेंट्स, ये चीज़ इंपॉर्टेंट रहती है क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण जो आत्मनिर्भर भारत है उसके अंडर कई स्कीम्स को लॉन्च किया गया और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल भी रही हैं। तो हम लोग धीरे धीरे करके हर एक स्कीम को नोट डाउन करते जा रहे हैं, तो आप लोग प्लीज़ इसको प्रॉपरली एक नोट्स बना के रखें क्योंकि ये इंपॉर्टेंट रहेगा क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। क्लियर है? और लिखा गया by providing credit to the different sectors. Clear है? और कौन से डिफरेंट सेक्टर्स जिसमें आप लोग बोल सकते हो एमएसएमई, जी बिल्कुल, micro small and medium enterprises, correct है ना? इंपॉर्टेंट रहेगा ये चीज। अगर मैं बात करूं कि emergency credit line guarantee scheme है, अगर ये शुरू किया गया, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, मेन पर्पस क्या था, एम क्या था, जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, तो वो क्या है, लिखा to provide fully guaranteed and the collateral free additional credit to the MSME. बिल्कुल ठीक है। अरे fully guaranteed and the collateral free, यानी कि आप लोगों को कुछ गिरवी नहीं रखना पड़ेगा, तो उसके आधार पे था।
बिजनेस एंटरप्राइजेस, जी बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है ना। और क्या लिखा, मुद्रा ब्राउजर्स, करेक्ट है। And individual loans for the business purpose to extend of the 20% of their credit outstandings, clear, as on 29th of February 2020। ये चीज़ अगेन आपके प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, <clears throat> क्लियर। यहाँ पे क्या लिखा गया कि 100% गारंटी कवरेज दिया जा रहा है, मतलब 100% गारंटी कवरेज कर लिया जा रहा है इस बीइंग, अरे किसके द्वारा वो प्रोवाइड किया जाएगा, by the National Credit Guarantee Trust, यानी कि एनसीजीटी के द्वारा। याद रखिए कौन सी company, this is your National Credit Guarantee Trust के द्वारा, क्लियर है। Whereas banks and the non banking financial companies के द्वारा भी लोन्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं, क्लियर है। ये सारा कुछ किसके अंडर आता है, ये आता है आपका emergency credit line guarantee scheme के अंतर्गत, क्लियर है। और ये किसके अंदर आ गया, ये आ गया आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंदर पैकेज, क्लियर। अब आगे चलते हैं। अब अगर मैं आगे की बात करूं तो एलिजिबिलिटी क्या है ये स्कीम को लेकर, तो क्या है देखें ध्यान से, जो बोरोवर है, borrower with the credit outstanding up to the 50 crores as on the 29th of February 2020 with an annual turnover, और कितना टर्नओवर चाहिए, एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया निकाला गया है, और एनुअल टर्नओवर कितना होना चाहिए, अप टू 250 करोड़, यानी कि 250 करोड़ तक का टर्नओवर होना चाहिए। 50 करोड़ से 250 करोड़ के बीच में एक लिमिट बना दिया गया जो एलिजिबिलिटी है ये स्कीम को अवेल करने के लिए, ठीक है ना। Are eligible under the scheme, correct है, इंपॉर्टेंट रहेगा जी ये भी, क्योंकि ये चीज़ें ना हमें चेकलिस्ट दिखाता है कि क्या क्या चीज़ें जो कर रहा है, जो एमएसएमईज आ रही हैं इसके अंदर, तो क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उनके लिए रखा गया, क्लियर। अगर आगे की बात की जाए कि on first of August the government widen the scope of rupees three lakh crore, किसके अंडर, याद रखें किसके अंदर, ये आगे emergency credit line guarantee scheme के अंतर्गत ही ये बात की गई है, क्लियर है ना। By doubling the upper ceiling of loans outstanding and including certain loans given to the professionals like the, इसके अंदर प्रोफेशनल्स को भी इंक्लूड कर दिया। मैं यहाँ पे अब हाईलाइटर यूज़ करता हूँ आपके सिंप्लिसिटी के लिए। प्रोफेशनल्स की बात की गई है स्टूडेंट्स, प्रोफेशनल जिसके अंदर आपके डॉक्टर्स आ रहे हैं, लॉयर्स आ रहे हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स आ रहे हैं, for the business purposes under its ambit. ये इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि यहाँ पे लिखा दिखाया गया ना कि लोन इंक्लूडिंग सर्टन प्रोफेशनल्स, वो कौन कौन है, doctors, lawyers and the chartered accountants, clear है। और टेन्योर की अगर बात की जाए तो कितनी देर तक ये लोन चलेगा, तो लिखा गया of loan provided under the scheme is four years.
चार साल का टेन्योर दिया गया है, इंक्लूडिंग अ, अरे इसके अंदर और क्या इंक्लूड किया, including a moratoriums of one year on the principal repayment. Clear है, कोई डाउट तो नहीं है? ये इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, बट आपके पहले दो पॉइंट्स प्रीलिम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर इंटरेस्ट रेट की बात की जाए, इंटरेस्ट रेट कितना है under the emergency credit line guarantee scheme के अंतर्गत, तो वो है कैप्ड एट 9.25%। याद रखिए कितना, 9.25% है। किसके लिए? For the banks and the financial institutes के लिए, and the 14% for the non banking financials के लिए। मैं ये फिर से इंपॉर्टेंट मार्क करूंगा, इकोनॉमिकली पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन इसमें बन सकता है, याद रखिएगा। प्रीलिम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि जो हमारे पास बैंक्स हैं और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स हैं उनके ऊपर इंटरेस्ट रेट चार्ज किया जा रहा है 9.25% का, और अगर सिमिलरली मैं दूसरे वे से देख लूँ एन बी एफ सी के ऊपर 14% का लिया जा रहा है। अगर यहाँ पे थोड़ी सी कटिंग की बात की जाए, न्यूज़पेपर की कटिंग जो मैंने यूज़ की है, तो इमरजेंसी क्रेडिट लाइन स्कीम है बाय वन मंथ जो हमने पढ़ लिया, या तो एक महीने के लिए एक्सटेंड किया गया या फिर 3 लाख करोड़ तक जो भी हमारे पास सबसे पहले टारगेट अचीव हो जाएगा, बिल्कुल है ना। तो decision taken in light of opening the up of economy, हमने इकोनॉमी को ऊपर बढ़ाना है तो इसीलिए तो हमने ये स्कीम को लिया। किसके अंडर? आत्मनिर्भर अभियान के अंदर, जी बिल्कुल है। और एक्सपेक्टेड डिमांड कितना है, increase during the festive seasons. Clear है, कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स यहाँ तक? स्टूडेंट्स ये रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर कोई भी स्टूडेंट को न्यू current affairs के रिगार्डिंग कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। क्लियर है, आगे चलते हैं। अब अगर मैं आगे की बात करूं, यहाँ पे लिखा national credit guarantee trust company limited, तो इसी के अंतर्गत आ रहा है। ये क्या चीज़ है आपका कि जो national credit guarantee trust company है ये एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, जी बिल्कुल है, जो इनकॉर्पोरेटेड करती है अंडर द कंपनीज एक्ट 1956। याद रखिएगा किसके अंतर्गत, कंपनीज एक्ट 1956 इन द 2014। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती हैं, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट रहेंगी स्टूडेंट्स, याद रखिएगा, क्योंकि हमें इसी चीज़ों की थोड़ी थोड़ी न्यूज़पेपर्स के अकॉर्डिंगली इंपॉर्टेंट मार्क करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप Mains के अंदर कुछ ऐसा क्वेश्चन आता है तो हम लोग इसको पॉइंट को मेंशन कर सकते हैं। कौन सा? That is your national credit guarantee trust company जो हमारी बनी है कंपनीज एक्ट 1956 इन द 2014 के अंदर। क्लियर है, एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है आपकी। और इसको बनाया किसने गया, गठित किसके द्वारा किया गया? Department of the financial services के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा, as a wholly owned company of the government of India. यानी कि ये प्रॉपरली आप लोग बोल सकते हो कि जो ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है ये किसकी कंपनी है? ये भारत सरकार के द्वारा गठित की गई कंपनी है। क्योंकि इसको किसने गठित किया? डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज ने और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने। क्लियर है।
आगे क्या लिखा, to act as a common trustee company for the multiple credit guarantee funds. Clear है स्टूडेंट्स यहाँ तक? देन आफ्टर आगे चलते हैं, यहाँ पे लिखा गया कि credit guarantee programs are designed to share the lending risk of the lenders and in turn facilitate access to the finance for the prospective borrowers. Clear? I hope आपको डाउट नहीं होगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब अगली न्यूज आती है हमारी नेशनल यूनिटी डे। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा students for the GS paper 2 के लिए। क्लियर है? शुरू करें। अब देखें क्या लिखा गया कि अक्टूबर 31, याद रखें अक्टूबर 31 को हम लोग क्या सेलिब्रेट करते हैं, नेशनल यूनिटी डे। और लिखा गया कि this day marks the 145th birth anniversary of the Sardar Vallabhbhai Patel and it is also known as the Rashtriya Ekta Diwas. Important रहेगा ये, प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। It might possible, it might possible कि ये आ सके। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है। अब यहाँ पे बहुत चीज़ें नोट करने वाली हैं क्योंकि ये पूरे वर्ल्ड के अंदर बहुत फेमस हो चुका है आपका स्टैचू ऑफ यूनिटी, तो इसके ऊपर डाटा भी हम लोग लास्ट में ऐड ऑन करेंगे। क्लियर है? अब देखें लिखा गया इन 2018 जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भारत सरकार है उन्होंने अनवील किया the statue of unity in the Gujarat in the honour of the Sardar Vallabh Bhai Patel. Clear है? और याद रखिएगा स्टूडेंट्स जो आपका स्टैचू ऑफ यूनिटी है ना, इसकी हाइट रहती है 182 मीटर्स की इसकी हाइट रहती है। और क्या बोला गया, the tallest monument in the world है। और अगर बात की जाए कि 182 मीटर्स की हाइट ही क्यों चूज की गई, क्योंकि गुजरात लेजिस्लेटिव असेंबली में टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी है, 182 सीट्स हैं। तो यही कारण रहा कि स्टैचू ऑफ यूनिटी का जो मेन हाइट है वो 182 मीटर्स रखा जाएगा। क्लियर है? और ये कहाँ पे प्रेजेंट है, ये आपका Kevadia district, Kevadia district of Gujarat में प्रेजेंट रहता है। नियर कहाँ पे, near the bank of river Narmada. याद रखें near the bank of river Narmada. और स्टैचू ऑफ यूनिटी के पास पे ही आपको एक डैम भी मिल जाएगा, that is your Sardar Vallabh Bhai Patel dam, या आप जिसको बोलते हो सरदार सरोवर डैम भी आपको वहीं पे प्रेजेंट देखने को मिल जाएगा। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है? अब मैं आगे शुरू करता हूँ। <clears throat> तो यहाँ पे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का थोड़ा सा बैकग्राउंड हिस्ट्री बताया गया कि born in Gujarat on the thirty first of October, Sardar Vallabh Bhai Patel ji की बात की गई है।
और लिखा गया कि this day is popularly known as the Rashtriya Ekta Diwas, बिल्कुल है, क्योंकि इन्होंने यूनिटी को दिखाया था, ठीक है ना, in the time of independence of India, बिल्कुल है ना। और क्या लिखा गया, फर्स्ट होम मिनिस्टर थे भारत के and the deputy prime minister of India, जी बिल्कुल है, and popularly known as the iron man of India, और he was confirm with the Bharat Ratna, इनको भारत रत्न भी मिला था इन द 1991। ये चीज़ें हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले, प्ले करती हैं स्टूडेंट्स, याद रखिएगा हिस्ट्री पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगी, क्योंकि यहाँ पे कई चीज़ों को ना जो वर्ड्स हैं वो चीज़ इंपॉर्टेंट रहेगा सिविल सर्विसेज के लिए, जैसा कि एक तो iron man of India, deputy prime minister कौन थे, फर्स्ट, फर्स्ट होम मिनिस्टर कौन थे। हालांकि ये बहुत बेसिक्स हैं बट फिर भी हम लोग इसको नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। क्लियर है? <clears throat> आगे चलते हैं। यहाँ पे क्या लिखा गया कि <clears throat> he made political integrations of India and resolved the problem of amalgamations of 562 princely states। तभी तो इनको क्या बोला गया, यूनिटी। इन्होंने इकट्ठा किया किसको, 562 प्रिंसली स्टेट्स को after lapsing of the British paramount से। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स आप लोगों को? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखें क्या लिखा कि he was also compelled to use coercions by launching the operation polio. इन्होंने ऑपरेशन पोलियो को भी शुरू किया था और अब तभी तो आज भारत आपका पूरे वर्ल्ड के अंदर पोलियो फ्री है। जी बिल्कुल। To liberate and integrate Hyderabad after the Nizams of Hyderabad, ठीक है। Entertained false hopes of either joining the Pakistan or remaining independent. I'm sorry students, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया था आप लोगों को। यहाँ पे लिखा है ना लॉन्चिंग द ऑपरेशन पोलियो, ये आपका मेडिकली ट्रीटमेंट नहीं है, ये वो पोलियो की बात की गई थी जो हैदराबाद के लिए शुरू किया गया था, to liberate and integrate the Hyderabad, जो हैदराबाद था उस टाइम पे निजाम्स ऑफ हैदराबाद बोला गया था। क्लियर है ना? इन ठीक है, एंटरटेन द फॉल्स होप्स, जो एक फॉल्स होप थी कि इट माइट पॉसिबल कि हैदराबाद पाकिस्तान को ज्वाइन ना कर ले या फिर रिमेन ना हो जाए, खुद अपने आप को इंडिपेंडेंट ना घोषित कर दे। क्लियर है ना? तो वो चीज़ थी, वो ऑपरेशन शुरू किया गया था by the Vallabh Bhai Patel ji and that is called as operation polio. Clear? Even इन्होंने खेड़ा सत्याग्रह को भी शुरू कर दिया था और द बरदौली रिवॉल्ट में भी इन्होंने हिस्सा लिया था। और he is also remembered as the, और इनको आज भी याद किया जाता है किसके accordingly, patron saint of the Indian civil servants. Clear है? बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा।
क्लियर है? Patron saint of Indian civil services, clear? And he established the modern all India services system, correct है? Even National Police Academy, जिस जहां पे आप लोग आने वाले टाइम में ट्रेनिंग भी लेंगे, IPS training, Sardar Vallabh Bhai Patel National Police Academy located on the outskirts of the Hyderabad Telangana is named after him as a tribute to the statesman. बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर है स्टूडेंट्स? यहाँ तक आगे बढ़े, कोई डाउट तो नहीं है? अगर कोई डाउट रहता है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताइएगा, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे आपके करंट कमेंट्स को देखता रहता हूँ। अगर किसी को डाउट रहता है तो मैं नेक्स्ट सेशन में वो डाउट को सॉल्व आउट करने की पूरी कोशिश करूँगा। क्लियर है स्टूडेंट्स? आगे बढ़ते हैं तो आज की हमारी थर्ड न्यूज़ रहेगी Gulf Cooperation Council and India. ये इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखें, मैं इसको धीरे धीरे करवाऊंगा क्योंकि अपने आप में काफ़ी बड़ी न्यूज़ रहती है ये। क्लियर है? चलते हैं। यहाँ पे लिखा गया कि Bharat, India has a virtual meeting, इन्होंने भारत ने एक वर्चुअल मीटिंग की है, किसके साथ? With the Gulf Cooperation Council के साथ। याद रखें, virtual meeting with the GCC. Clear है? अब क्या लिखा, a leading regional organisation comprising almost all Arab countries, जिसके अंदर मैक्सिमम सारी अरब कंट्रीज इंक्लूडेड थी। क्लियर है? <clears throat> अब क्या आया यहाँ पे देखिए, क्या लिखा कि जो इंडियन वर्कर्स हैं want to return to the Arab countries, जो भारत के वर्कर्स हैं ड्यू टू द पैंडमिक वो छोड़कर भारत आ गए थे, अब वो फिर से अरब कंट्रीज के अंदर जाना चाहते हैं कि India has asked the members of the Gulf Cooperation Council to facilitate the returns of the Indians who want to resume work with the relaxing of the COVID-19 related restrictions. तो ये भारत बोलता है जीसीसी मेंबर्स को कि जो भारत के जो इंडियंस हैं, यानी कि जो सिटीजन्स हैं, जो चाहते हैं फिर से वापस जाना अरब कंट्रीज़ के अंदर, वो काम को रिज्यूम कर पाएँ with the COVID nineteen related restrictions के अंदर, तो उसी के लिए भारत डिस्कशन करता है with the Gulf Cooperation Council के साथ। क्लियर है? तो क्या लिखा कि this can happen through the sustainable travel bubble arrangement. याद रखें ये प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि स्टूडेंट्स याद रखिएगा हमने ना एक ट्रेवल बबल अरेंजमेंट एक अलग न्यूज़ पढ़ा था, तो उसी के अंतर्गत भारत किससे बात करता है, गल्फ कॉपरेशन काउंसिल के साथ। क्लियर है? बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ट्रेवल बबल अरेंजमेंट जो पेंडेमिक के दौरान शुरू किया गया था डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के बीच में। क्लियर है? चलिए आगे।
अब यहाँ पे क्या लिखा कि मोर देन 8 मिलियन इंडियंस, यानी कि 8 मिलियन इंडियंस से भी ज़्यादा live and work in the West Asia, जी बिल्कुल है, with the majority of them within the region covered by the Gulf Corporations, यानी कि 8 मिलियन से भी ज़्यादा इंडियंस वेस्ट एशिया में काम करते हैं और मैक्सिमम काम कहाँ कर रहे हैं, गल्फ कंट्रीज़ के अंदर काम कर रहे हैं। और कौन-कौन से Gulf countries, like including Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia and the UAE. Important रहेगी जी ये चीज़ें प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से। क्लियर है स्टूडेंट्स? अब मैंने आपसे पहले ही बोला था कि हमने ट्रैवल बबल को डिस्कस किया, बट फिर से एक बार थोड़ा सा शॉर्ट इंट्रोडक्शन देख लेते हैं regarding the travel bubbles. Clear है ना? आप लोग ट्रांसपोर्ट बबल भी बोल सकते हो या फिर एयर ट्रैवल अरेंजमेंट बोल सकते हो। ये एक टेम्परेरी अरेंजमेंट है, याद रखेगा ये क्या है, एक टेम्परेरी अरेंजमेंट है बिटवीन द टू कंट्रीज, दो देशों के बीच में, aimed at restarting the commercial passenger services, फिर से रीस्टार्ट करना है कमर्शियल पैसेंजर सर्विसेज को when the regular international flights are suspended, जब तक international flight suspended रहती हैं as a result of the COVID-19 pandemic। Clear है? Important रहेगा Mains perspective से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ना इंटरनेशनल रिलेशंस को इंपॉर्टेंस दिया गया है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया है। क्लियर है? और क्या लिखा कि they are reciprocal in nature, meaning airlines from both the countries enjoy the similar benefit, यानी कि दोनों देशों की एयरलाइंस सिमिलर बेनिफिट्स उठाएंगी। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है? Under the travel bubble arrangement या आप बोल सकते हो ट्रांसपोर्ट बबल या आप बोल सकते हो एयर ट्रेवल अरेंजमेंट्स। क्लियर है? आगे चलते हैं। अब आगे यहाँ पे देखिए <clears throat> क्या आता है कि दोनों तरफ both the sides affirmed their commitments. अब दोनों देश अपनी तरफ से कमिटमेंट दे रहे हैं टू रिफॉर्म मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशंस, बिल्कुल ठीक है, to reflect the realities of the twenty first century and the work together to address contemporary challenges. बिल्कुल, अरे कौन से चैलेंजेस की बात की गई है? ये चैलेंजेस जो पैंडमिक के दौरान फेस किए जा रहे हैं, जो, जो आ चुके हैं सामने, climate change, correct, sustainable development and the terrorism, बिल्कुल ठीक है ना। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को भी इसी के अंडर ले लिया गया है। क्लियर है? आगे चलते हैं। यहाँ पे क्या लिखा गया कि जो आपकी गल्फ कॉपरेशन काउंसिल है वो वेलकम करती है भारत के inclusions in the United Nation Security Councils में, यानी कि आपका जो गल्फ कॉपरेशन काउंसिल है उन्होंने स्वागत किया भारत का कि भारत ने भी ज्वाइन किया किसको, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को।
As a non permanent member from the January 2021 important रहेगा जी प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से। याद रखें इसी तरीके की न्यूज़ हमारे लिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करेगी स्टूडेंट्स। क्लियर है? आगे चल सकता हूं मैं? ओके, अब आगे देखिए क्या लिखा गया कि भारत अब एश्योर्ड है किस चीज़ को लेकर? India assured continuing the flow of food, medicines and the essential items. याद रखें भारत एश्योरिटी दे रहा है खाने को लेकर, मेडिसिन्स को लेकर और एसेंशियल आइटम्स को लेकर, कहाँ पे? टू द गल्फ रीजन, बिल्कुल ठीक है। Supply chain from India to the Gulf were not disrupted. अब ये बोला गया भारत की तरफ से एक एश्योरिटी दी गई है कि जो सप्लाई जा रही है वो कभी भी डिसरप्ट नहीं की जाएगी despite the lockdown during the pandemic. Clear है? कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पे? अगर स्टूडेंट्स कोई डाउट रहता है ना तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइएगा आप। आगे चलते हैं, देखें गल्फ कॉपरेशन काउंसिल की अगर हम लोग बात करें, थोड़ा सा इसको भी डिस्कस करें तो क्या चीज़ है कि जो आपका गल्फ कॉपरेशन काउंसिल है वो एस्टैब्लिश किया गया बाय एन एग्रीमेंट जो कंक्लूड किया गया था 1981 में। अरे किसके बीच में? ए, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती हैं between among the Bahrain, Kuwait, याद रखें बहरान कुवैत इंक्लूड है, Oman, Qatar, Saudi Arabia and the United Arab Emirates के बीच में है। याद रखिएगा 1981 में ये एक एग्रीमेंट किया गया था। क्लियर है? किसके बीच में? वो आपके सामने है, दैट इज और Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar and Saudi Arabia and United Arab Emirates. In the view of their special relations, इन सभी के बीच में एक स्पेशल रिलेशंस है, जियोग्राफिक प्रॉक्सिमिटी है जी बिल्कुल, क्योंकि हमें देखने को ही मिलता है ना जियोग्राफिक प्रॉक्सिमिटी। आप खुद देख लीजिए, ये रहा बहरान, ये रहा कुवैत, ये रहा कतर, यूएई, ओमान, ठीक है, और ये रहा आपका सऊदी अरेबिया। तो आप लोग खुद डिफाइन कर रहे हो इस चीज़ को तुम जियोग्राफिकल एस्पेक्ट से कि जी बिल्कुल ये तो प्रॉक्सिमिटी आ रही है ना, बिल्कुल एक दूसरे के साथ हैं, ये तो नेबर्स हैं एक दूसरे के। क्लियर है? और क्या लिखा कि similar political system based on the Islamic beliefs, जी बिल्कुल, joint destiny and the common objective, correct है। इंपॉर्टेंट रहेंगी ये चीजें आप लोगों के लिए, क्लियर है ना। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे क्या लिखा स्टूडेंट्स देखिए कि जो स्ट्रक्चर है, जो ढांचा किसका, गल्फ कॉपरेशन काउंसिल का, जीसीसी का, वो क्या है? Consist of the supreme council, एक सबसे बड़ा सुप्रीम काउंसिल है इसके अंदर जिसको आप लोग बोलते हो द हाईएस्ट अथॉरिटी, जी बिल्कुल। Then after the ministerial council, फिर उसी के अंडर जीसीसी के अंदर एक तो सुप्रीम काउंसिल आ गया, फिर मिनिस्ट्रियल काउंसिल आ गया और एक आ गया सेक्रेटरीट जनरल्स आ गए। क्लियर है?
और अगर याद रखें, फोकस करें, अगर सेक्रेटरीट जनरल्स की बात की गई है, सेक्रेटरीट कहाँ पे है located in the Riyadh, Saudi Arabia. Prelim point of view से मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं आपके लिए हाईलाइट भी कर देता हूं क्योंकि ये गल्फ कॉपरेशन काउंसिल के स्ट्रक्चर को दर्शा रहा है आपके लिए। क्लियर है ना? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स यहां तक? ओके, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्या लिखा गया कि it is a political, economic, social and the regional organisation according to the charter. Clear है? कोई डाउट? आगे बढ़े तो ये बात रखिएगा दिमाग में याद कि पॉलिटिकल, इकोनॉमिकली, सोशल और रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं। क्लियर है? अब आगे देखिए यहाँ पे, अब हम लोग आगे पढ़ते हैं कि पॉलिटिकली क्या चीज है। तो देखिए, भारत और गल्फ कॉपरेशन काउंसिल के बीच में अब रिलेशंस की बात की जा रही है पॉलिटिकली। क्लियर है? अब क्या लिखा कि दो government of the Gulf Cooperation Council है, members are India friendly, Bharat के साथ फ्रेंडली रिलेशंस हैं एंड इंडियन फ्रेंडली। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है? अब यहां पे लिखा गया the prime minister of India, अब भारत के प्रधानमंत्री जी ने, prime minister of India has received the order of Zayed, order of Zayed receive किया, the highest civilian order of the United Arab Emirates and the King Hamad Order of the Renaissance, the third highest civilian order of the Bahrain. Most, most important point रहेगा my dear students, याद रखिए ये चीजें आप लोगों के लिए। क्लियर है? चलें आगे। यहाँ पे अगर मैं थोड़ा सा आपके लिए डाटा ऐड ऑन करूं कि what do you mean by order of Zayed, तो ये चीजें काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं, इसके ऊपर हम लोग थोड़ा सा डिफाइन कर लेते हैं। यहाँ पे आप लोग डाटा ऐड ऑन कीजिए स्टूडेंट्स। तो लिखते हैं हम लोग ऑर्डर ऑफ ज़ैयद, या आप लिख सकते हो कि ज़ैयद मेडल भी लिख सकती हो जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया गया। तो यहाँ पे क्या चीज है, लिखा गया कि order of Zayed is awarded, किसको मिलता है ये? To the head of the government. जी बिल्कुल, to the head of the government को मिल जाएगा आपका क्या, ज़ैयद मेडल, या फिर आप बोल सकते हो हेड ऑफ द स्टेट को मिल सकता है ये, for their international relations with United Arab Emirates. तो ये चीज़ दिखाई गई है कि जो ऑर्डर ऑफ ज़ैयद है या तो हेड ऑफ द गवर्नमेंट को मिलेगा या फिर हेड ऑफ द स्टेट को मिलता है कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ अच्छे संबंध होने के लिए। ये एक सिंबल है international relations with the United Arab Emirates. Clear है? अब आगे डाटा ऐड ऑन करते हैं इसी के अंदर, बस आप लोग बने रहे मेरे साथ कि जो ये ऑर्डर है, order is in the name of, अरे किसके नाम पे है, is in the name of Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan. तो इनके नाम पे रखा गया है। क्लियर है? कौन है? That is Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan. Clear है? क्या है ये? ये आपके आते हैं यहां पे the founding father of United Arab Emirates. Clear है? ये इंपॉर्टेंट रहेगा स्टूडेंट्स, याद रखिएगा, ये चीजें इंपॉर्टेंट रहती हैं। अब आगे भी अगर एक और पॉइंट इसी के अंदर लिखा जाए तो क्या लिखा, it consist of a collar by a medallion bearing the name Zayed. Clear है? तो ये था आपका ऑर्डर ऑफ ज़ैयद। कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे बढ़ सकता हूं। अब यहां पे देखें, अब हम लोग यहां पे फोकस करते हैं तो यहां पे क्या लिखा गया कि in the recent past, past की अगर बात की जाए कि जो आपका सऊदी अरेबिया है and the United Arab Emirates have not adopted the hostile posture to India's domestic development, such as removing the special status for the Jammu and Kashmir under the Article 370. तो यहाँ पे ये चीज़ें भी दिखाई गई हैं जो न्यूज़ फोकस करती है आपकी Article 370 for the Jammu and Kashmir के लिए। क्लियर है? अब भारत और गल्फ कॉपरेशन काउंसिल के बीच में इकोनॉमिक रिलेशंस कैसे हैं, आप देखिए लिखा गया, मैं एक मिनट यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ थोड़ा सा आपके लिए।
अब यहाँ पे देखते हैं कि जो आपका गल्फ कॉपरेशन काउंसिल है, states are among the India's की सप्लायर ऑफ एनर्जी, क्लियर है, and annual remittance from Indians in these countries are worth as estimated of 4.8 billion USD dollars. Clear है? यहाँ पे फोकस किया गया एक बात के लिए कि जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है यानी कि UAE and the Saudi Arabia are the India's third and the fourth largest trading partner, important रहेगा, यानी कि यूएई आपका third and the Saudi Arabia आपका फोर्थ ट्रेडिंग पार्टनर बन चुका है भारत के साथ रिस्पेक्टिवली, क्लियर है। And the total bilateral trade of the GCC countries, अगर मैं पूरे गल्फ कॉपरेशन कंट्रीज के लिए दोनों तरफ से बायलेटरल ट्रेड की बात करूं भारत के साथ, कितने फॉर द ईयर ऑफ 2018 से 19 के बीच में, यानी कि 2018 से 2019 के बीच में, वो कितना है 121.34 बिलियन यूएसडी डॉलर्स का, क्लियर है। और लिखा गया कि जो आपका यूएई है also featured in the top 10 sources of the foreign direct investment inflow to the India. Again important रहेगा जी, क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है। यूएई टॉप 10 के अंदर आ चुका है FDIs inflow in India, United Arab Emirates foreign direct investment inflows into India, correct है। आई होप आपको डाउट नहीं होगा, बट स्टूडेंट्स फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा, क्लियर है ना। आगे चलें, अब यहाँ पे मैं बात करता हूँ सिक्योरिटी को लेकर। तो स्टूडेंट सिक्योरिटी क्या है कि दोनों देशों की तरफ से both Bharat, India and the GCC are the members of the Financial Action Task Force, clear है। अब what do you mean by FATF, तो आप लोग इसके ऊपर भी थोड़ा सा डाटा ऐड ऑन करें। Financial Action Task Force, clear है। तो यहाँ पे आप लोग देखें, नंबर 1 शुरू करते हैं जी। तो क्या लिखा गया कि it is an inter governmental body, ये इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है जो एस्टैब्लिश किया गया, एस्टैब्लिश्ड इन 1989, 1989 में इसको एस्टैब्लिश किया गया था during the G7 summit in Paris. Clear है स्टूडेंट्स? तो G7 समिट में 1989 में इसको संगठित किया गया था पेरिस में, क्लियर। अब अगर और बात की जाए कि इट्स सेक्रेटेरिएट्स कहाँ पे है इसका? Secretariat is located at the, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? At the Organisation for Economic Cooperations and Development, यानी कि OECD की बात की गई है। क्लियर है? और हेडक्वार्टर्स कहाँ पे रहेंगे इसके? Headquarters in Paris. क्लियर है स्टूडेंट्स? तो ये एक बेसिक डेफिनेशन है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का। और याद रखें due to some technical issues वो जल्दी से स्किप हो जाता है कि जो आपका भारत है कि India is a member of Financial Action Task Force, कि भारत भी अब इसका मेंबर बन चुका है। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स आप लोग को यहाँ पे? आगे बढ़ें। ओके, यहाँ पे हमने ये चीज़ को देख लिया। अब आगे देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया कि अपार्ट फ्रॉम द पार्टिसिपेशंस, अगर मैं पार्टिसिपेशन से भी बात करूं of the Saudi Arabia, Oman, Kuwait and others in the India's mega multilateral Milan exercises के अंदर कि India also has bilateral exercises with the most of them. Again most important point आपके लिए। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा गया कि India and Oman hold the annual bilateral exercises, यानी कि ये भारत और ओमान हर साल बायलेटरल एक्सरसाइज कंडक्ट करता है across the all three wings of the arm forces. अब कौन कौन से आर्म फोर्सेस इसके अंदर इंक्लूड किए गए, यहाँ पे लिखा गया तीनों विंग्स कौन कौन से, यहाँ पे लिखा एक तो आर्मी एक्सरसाइजेस यानी कि अल नजहा, ठीक है, then after air force exercises that is your Eastern Bridge, then navy की बात की जाए तो नेवल एक्सरसाइजेस के अंदर नसीम अल बहर। क्लियर है? तो ये है between India and Oman bilateral exercises जो एनुअली कंडक्ट की जाती हैं दोनों देशों की तरफ से। क्लियर? अब further Oman has provided the Indian Navy access to the port of the Duqm Suez. Clear है? बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ये, इंपॉर्टेंट है कि ओमान ने भारत को अपने डुक्सम पोर्ट को असेस करने की परमिशन दे दी है, which is one of the Indian Ocean largest deep sea port. बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ये आपके लिए। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं।
लिखा गया, <clears throat> एक सेकेंड, यहाँ पे लिखा गया कि India has a bilateral naval in the UAE bilat as well as the air force exercises, यानी कि Desert Eagle 2 with the United Arab Emirates. Clear है स्टूडेंट्स, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है? अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कस करूं मिलान एक्सरसाइजेस को, जो हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं ना कि what do you mean by Milan exercises, तो याद रखें ये एक नेवल एक्सरसाइज है। It is a naval exercise which started in 1995। ठीक है, मिलान एक्सरसाइज की अगर हम लोग पर्टिकुलरली बात करें यहाँ पे, क्लियर? आगे बढ़े तो स्टूडेंट्स आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है कोल्ड वेव। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी for the GS paper 3 and GS paper 1 के लिए। Shall we start? Okay, अब यहां पे देखिए ध्यान से क्या लिखा गया कि as per the Indian meteorological department, अगर इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की बात की जाए, लिखा गया कि there are the cold wave condition over the Delhi. जी बिल्कुल। अब कोल्ड वेव्स क्या चीज़ है, एक डिफाइन किया गया, ये क्लाइमेट को लेकर न्यूज़ इंपॉर्टेंट रहेगी स्टूडेंट्स, याद रखिएगा। कोल्ड वेव में क्या लिखा कि a rapid fall in the temperature, बिल्कुल ठीक है, तापमान में बहुत ज़्यादा कमी आ जाएगी 24 घंटे के अंदर, कि एक दिन में 24 आवर्स में, to a level requiring sustainable sorry substantially increased protection to the agriculture, industry, commerce and the social activities को लेकर बात की गई है। ये एक बेसिक डेफिनेशन है कोल्ड वेव के लिए। अब कोल्ड वेव कंडीशन होती कब है, या फिर आप ऐसा बोल सकते हो कि कोल्ड वेव कंडीशन अगर डिक्लेयर करना है तो क्या पैरामीटर्स रहते हैं। तो क्या लिखा गया कि मैदानी इलाकों के लिए for the plains a cold wave कब डिक्लेयर किया गया, declared when minimum temperature is 10 degree Celsius, अगर कम से कम तापमान होगा आपका 10 डिग्री सेल्सियस का और बिलो या फिर उससे भी बिलो जा सकता है, and is 4.5 degree Celsius less than the normal, यानी कि या तो फिर नॉर्मल टेम्परेचर से 4.5 डिग्री सेल्सियस की तापमान में गिरावट देखने को मिल जाए कॉन्जिक्यूटिव 2 डेज में, फॉर द 2 कॉन्जिक्यूटिव डेज में, तब आप लोग स्टूडेंट्स बोल सकते हो कि yes we can declare the cold wave in that particular area. Clear है? ये एक बेसिक डेफिनेशंस की बात चल रही है यहाँ पे। ओके, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्या लिखा गया कि फॉर द कोस्टल स्टेशंस, अब मैं समुंदर तट की बात कर लूँ, कोस्टल एरियाज की बात कर लूँ, तो क्या लिखा, the threshold value of the minimum temperature of 10 degree Celsius Is rarely reached. Clear है? तो वहाँ पे रेयरली रीच किया जाता है क्योंकि समुंदर तट वाले इलाके हैं ना। तो however the local people feel discomfort due to the wind chill factor. तो वहाँ पे क्या रहता है, जो वहाँ के जो लोग हैं, जो वहाँ के सिटीजन्स हैं, वो कंफर्टेबिलिटी फील नहीं कर पाते क्योंकि जो ठंडी हवाओं का जो फैक्टर वो फेस करते हैं, यानी कि वो ठंडी हवा जो रिड्यूस कर देगी मिनिमम टेम्परेचर को बाय अ फ्यू डिग्रीज, कुछ डिग्रीज तक, depending upon the wind speed, यानी कि आप लोग विंड की स्पीड पे डिपेंड कर सकते हो वहां पे कोस्टल स्टेशंस पे। ठीक है, आगे बढ़े, कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स? याद रखिएगा, अगर फिर भी कोई डाउट रहता है ना तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताएं। क्लियर? आगे चलते हैं। अब कोल्ड वेव की अगर बात कर ली जाए तो क्या लिखा कि जो आपका India core cold wave zone है, जो भारत का कोल्ड कोर वेव जोन, यानी कि एक पर्टिकुलर रीजन्स की बात कर ली, तभी तो हमने यहाँ पे वर्ड यूज किया जोन्स को। तो क्या लिखा कि India core cold wave zone include करते हैं एक तो पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, ओडिशा एंड तेलंगाना। याद रखें, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट याद रखें, यहाँ पे तेलंगाना को भी इंक्लूड कर लिया गया है। साउथ की एक स्टेट तेलंगाना किसमें? इंडिया के कोर कोल्ड वेव जोन्स में। क्लियर है? क्योंकि कोस्टल एरियाज की भी बात कर रहे हैं तो वेस्ट बंगाल को भी कवर अप कर लिया, ठीक है, गुजरात को भी कवर अप कर, करा गया यहाँ पे, ठीक है ना। अब अगर आगे चला जाए 2019 की अगर बात की जाए तो क्या है कि दिल्ली एंड एडजॉइनिंग एरियाज, याद रखें दिल्ली और उसके साथ वाले एरियाज में, नॉर्थ में had experienced its coldest winter of the century. Correct है स्टूडेंट्स, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे और क्या लिखा कि जो कोल्ड वेव सिचुएशन अब दिल्ली में आ रखी है थर्ड दिसंबर 2020 में, कि Delhi recorded a minimum temperature of 10 degree Celsius, correct है जी बिल्कुल, which was 5 degree Celsius below the normal, यानी कि नॉर्मल से 5 डिग्री सेल्सियस का आपको तापमान कम देखने को मिल गया। क्लियर? तो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट क्या बोलता है, may consider declaring a cold wave if the temperature continue to stay the same for another day, यानी कि अगर अगले दिन भी यही टेम्परेचर दिल्ली के अंदर मेंटेन रहा तो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट दिल्ली के अंदर कोल्ड वेव को डिक्लेयर कर देगा। तो ये है आपका कोल्ड वेव। ठीक है, अब अगर हम लोग कुछ बात करें कि ऐसे कौन से रीजंस रहते हैं जो टेम्परेचर को गिराते हैं, सबसे पहले तो कहते हैं absence of the clouds cover in the region. जी बिल्कुल, कहते हैं cloud trap some of the outgoing infrared radiations and radiate it the backward downward warming the ground. यानी कि अगर क्लाउड्स नहीं होंगे तो क्या होगा, ठंड देखने को मिलती है, क्योंकि अगर क्लाउड्स रहते हैं जो अर्थ रेडिएट करती है वो रेडिएट हो नहीं पाएगा, वो गर्मी फिर से बैकवर्ड ग्राउंड पे आ जाएगी, जिसके कारण थोड़ा सा टेम्परेचर इंक्रीज कर जाता है। तो एक कारण हो गया। दूसरा कारण है हिमालयास में snowfall in the upper Himalayas. जी बिल्कुल, that has blown cold winds toward the region, बिल्कुल करेक्ट है, करेक्ट। आगे की बात की जाए subsidence of the cold air over the region में, कि subsidence is the downward movement of the cold and the dry air closer to the surface. Clear है ना। फिर हमने जो पढ़ा है ना, जो देखा है ज्योग्राफी में ला नीना और एल नीना इफेक्ट्स, तो prevailing weak La Nina conditions in the Pacific Oceans के कारण भी कोल्ड वेव हमें देखने को मिलती है। जैसा कि La Nina is the abnormal cooler sea surface temperatures, correct है, जो रिपोर्ट करते हैं along the equatorial Pacific Ocean, it is known to the favour cold waves, correct है। ये फेवर करेंगे किसको, कोल्ड वेव्स को, करेक्ट। अब देखते हैं आगे क्या बोला गया कि during the La Nina years the severity of the cold conditions become intense, बहुत ठंड हो जाएगी, इंटेंस ठंड हो जाएगी, जी बिल्कुल। और the frequency and area covered under the grip of a cold wave becomes larger. तो ये हैं इफेक्ट्स आप लोगों के स्टूडेंट्स, किसमें, that is the La Nina years में दिखाए गया। क्लियर है ना, कोई डाउट तो नहीं है? कोई डाउट है तो प्लीज रिक्वेस्ट है सभी से फिर से, तो कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखिएगा। क्लियर, आगे चलते हैं। तो आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है इंडिया और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यानी कि UAE meet on the investment. तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। एक मिनट, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 2 के लिए एंड जीएस पेपर 3 के लिए स्टूडेंट्स। तो शैल वी स्टार्ट? ओके, अब ध्यान दीजिए यहां पे क्या लिखा कि जो 8 meetings of India United Arab Emirates के बीच में हुई हैं, high level joint task force on the investment को लेकर जो high level joint, joint task force हुई है दोनों देशों के बीच में, Has been virtually hosted by the India in the wake of the ongoing pandemic. तो ये मीटिंग्स होस्ट की गई भारत के द्वारा in the wake of ongoing pandemic. Clear है स्टूडेंट्स यहाँ तक? बढ़े आगे। अब देखें यहाँ पे क्या है, क्या लिखा कि जो आपका ज्वाइंट टास्क फोर्स है वो गठित किया गया था 2012 में, was created in the 2012, अरे as a crucial forum for the further deepening the economic ties between the India and the UAE, most important for your prelim perspective. याद रखिएगा कि ज्वाइंट टास्क फोर्स क्रिएट किया गया 2012 में और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, ताकि इंडिया और यूएई के बीच में दोनों में ज़्यादा गहराई में इकोनॉमिक टाइज बंध सकें, दोनों देशों के बीच में, भारत के बीच में और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के बीच में। क्लियर है? मैंने आपके लिए यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का मैप भी यूज किया है। आगे बढ़े तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा कि जो मैकेनिज्म है, mechanism has assumed greater importance, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंस दर्शा रहा है, बिल्कुल ठीक है। As the two countries signed, क्या साइन किया, कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, जिसको आपने सीएसपी बोल रखा है, agreement in the January 2017 and joint task force is an integral component. तो ज्वाइंट टास्क फोर्स इसी का तो इंटीग्रल कंपोनेंट है, किसका, कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट, जो दोनों देशों के बीच में जनवरी 2017 में साइन किया गया था। और joint task force is an क्या है, ये आपका इंटीग्रल कंपोनेंट है। करेक्ट है स्टूडेंट्स, यहाँ तक बढ़ते हैं आगे। तो यहाँ पे देखिए एट द मीटिंग, अब इस मीटिंग के दौरान क्या हुआ ध्यान दीजिए, लिखा कि दोनों देश both sides reviewed the existing UAE plus and the fast track mechanism created in the 2018। Correct है? अब क्या लिखा कि जो यूएई है plus is a special and the dedicated desk, अब यानी कि जो यूएई प्लस है वो एक स्पेशल और एक डेडिकेटेड डेस्क है जो कॉन्स्टिट्यूटेड किया गया अंडर द इन्वेस्ट इंडिया के अंदर। क्लियर है? विद अरबिक स्पीकिंग ऑफिशियल्स, जिसके अंदर अरबी भाषा बोलने वाले ऑफिशियल्स होंगे, to help facilitate the investment. Again prelim plus mains perspective से ये पॉइंट्स हमारे लिए क्रूशियल रहेंगे। क्लियर है स्टूडेंट्स यहाँ तक? चलूं आगे, कोई डाउट तो नहीं है? अब आगे देखिए, अब स्कोप क्या है इन दोनों के बीच में एक इंप्रूवमेंट का स्कोप।
पढ़ें तो देखिए क्या लिखा कि explore the way to facilitate the investments, बिल्कुल ठीक है, in the key Indian and the UAE sectors, बिल्कुल, a potential for the economic growth and to maintain their dialogues, further build on considerable achievements of the joint task force. क्या लिखा कि एनकरेज किया जा रहा है इन्वेस्टमेंट को और कॉपरेशंस को दोनों देशों के बीच में in areas of the mutual interest, दोनों देशों के जो आपस में म्यूचुअल इंटरेस्ट होंगे, ठीक है ना, with the purpose to stimulate economic activities in the post COVID nineteen times. Okay, आगे बढ़ते हैं। क्या लिखा कि एड्रेस स्पेसिफिक बैरियर्स, और एड्रेस किया गया एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक बैरियर्स को लेकर टू ट्रेड, किसको, like anti dumping duties important रहेगा यहां पे, ये चीज इंपॉर्टेंट है। एंटी डंपिंग ड्यूटीज की बात की गई है, टैरिफ की बात कर ली गई है, and regulate, sorry regulatory restrictions between the two countries, बिल्कुल ठीक है, विद एम टू फर्दर, किसको एम करना है और क्या ऐसे रिस्ट्रिक्शंस आ गए जो रेगुलेटरी रिस्ट्रिक्शंस की बात कर ली गई, वो है आपके स्ट्रेंथन द ट्रेड, दोनों देशों के बीच में trade and economic ties, and to coordinate the efforts and promote the mutual cooperation. Most important point है ये आपके लिए, ठीक है, for the prelim perspective most important point of the slide students, correct है। चलें आगे। ओके, तो क्या लिखा कि continue the work between the respective civil aviation authorities, बिल्कुल, to ensure the speedy normalisation of the air transport operation for their mutual benefits, correct. आगे बढ़ते हैं, आगे देखें आप लोग क्या लिखा यहाँ पे कि development and operation of the UAE based funds जो भारत के अंदर इन्वेस्ट किए जाएंगे in the light of the foreign portfolio investors regulations 2019, किसके द्वारा, by the Securities and the Exchange Board of India. Again most most important point for the prelim point of view याद रखें, और आप लोग ये Mains के अंदर भी स्टूडेंट्स इसको यूज करेंगे। अगर आप लोग इंटरनेशनल रिलेशंस में या सेबी के लिए कुछ भी क्वेश्चन आता है, क्लियर है, तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती हैं, क्योंकि यहाँ पे फॉरेन पोर्टफोलियो की बात की कर ली गई है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स रेगुलेशन 2019 जो सेबी के द्वारा शुरू किया गया, क्लियर है, यानी कि Securities and Exchange Board of India के द्वारा। बढ़ते हैं आगे। अब इंडिया और यूएई के बीच में दोनों में संबंध कैसे हैं उस चीज को लेकर चलते हैं।
देखें क्या लिखा कि India and United Arab Emirates दोनों एंजॉय करते हैं स्ट्रॉन्ग बॉन्ड ऑफ फ्रेंडशिप, बिल्कुल ठीक है ना, इन दोनों के बीच में काफी अच्छे संबंध हैं and age old culture between two countries. क्या लिखा, अब जो रिलेशनशिप है वो फ्लरिश करती है after the accession of H H Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan as a ruler of the Abu Dhabi in the 1966, correct है? और and subsequently the creations of the United Arab Emirates Federation in the 1971। ये एक बैकग्राउंड हिस्ट्री के बारे में बात की गई है। और अगस्त 2019 में जो आपका यूएई है अवार्ड करता है ज़ैयद मेडल, जो अभी हमने डिस्कस भी किया, क्लियर है ना, their highest civilian award to the prime minister of India, यानी कि नरेंद्र मोदी जी को जो ज़ैयद मेडल मिला है for the consolidating the long standing friendship and the joint strategic cooperation between the two nations, correct? ये दोनों देशों के बीच में रिलेशंस हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि अब क्या लिखा कि Indian prime minister visit to the UAE in the August 2015 marked, तो उन्होंने क्या मार्क किया, एक बिगनिंग शुरुआत की of a new and comprehensive and strategic partnership के लिए, जी बिल्कुल। Then after the crown prince of Abu Dhabi, जो क्राउन प्रिंस है अबू धाबी के, वो विजिट करते हैं इंडिया में in the February 2016 and had wide ranging discussions on the bilateral, regional and the multilateral issues of the mutual interest को लेकर। जब crown prince of Abu Dhabi ने भारत के अंदर फरवरी 2016 में विजिट किया था। करेक्ट है स्टूडेंट्स, यहां तक चलते हैं आगे। अब देखें इंडिया और यूएई के रिलेशंस के अंतर्गत ही कि भारत और यूएई का जो ट्रेड है वो कितना है, वो है 59 बिलियन डॉलर्स का, मेकिंग यूएई और India third largest trading partner, जैसा कि सऊदी अरेबिया था फोर्थ, बिल्कुल है ना, फॉर द ईयर 2019 से 20 आफ्टर चाइना एंड यूएसए, करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं। अब लिखा कि UAE is the second largest export destination of India, कितना, 29 बिलियन डॉलर्स का, कौन से ईयर में, 2019 से 20 वाले ईयर में। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक। Then after for UAE India is the second largest trading partner. अब यूएई के लिए भारत सेकंड पार्टनर है 2009 साल में, विद द अमाउंट ऑफ कितना, 41.43 बिलियन डॉलर्स का फॉर नॉन ऑयल ट्रेड्स के लिए, कि इंडिया मेजर एक्सपोर्ट कितना रह रहा है किसके अंदर? जैसा कि भारत ने बोल दिया कि कोविड नाइनटीन में सप्लाई डिसरप्ट नहीं कर दी जाएगी, वो है food items, machinery, gems, jewellery, textiles, engineer, engineering and the machinery products, chemicals में। ये हैं एक पर्टिकुलरली एरियाज जो भारत और यूएई शेयर कर रहे हैं और इंडिया एक्सपोर्ट भी कर रहा है, मेजर एक्सपोर्ट्स हैं भारत की तरफ से। Then after the two nation share historical ties, कौन कौन से? दोनों देश हिस्टोरिकल टाइज भी शेयर करते हैं। Maintain the regular culture exchange both at official and the popular levels, correct है। अब इन दोनों ने कल्चरल एग्रीमेंट भी साइन किया 1975 में, and embassies continue to organize various cultural activities on their own as well as by the collaborating में। क्लियर है? डाउट तो नहीं है? ये ऑर्गेनाइजेशंस जो होते हैं आपके एम्बेसीज में under the cultural agreement in 1975, correct. अब रिसेंट डेवलपमेंट की बात कर ले तो क्या हुआ, मार्च 2019 में 46th session of the Council of Foreign Ministers of Organization of Islamic Cooperation हुआ, जो हेल्ड होता है अबू धाबी में, where India was invited as a guest of honour, और भारत को गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में इनवाइट किया गया था। क्लियर। अब यूएई होस्ट करता है इवेंट को जो स्ट्रांगली डिफेंड करते हैं the decision to invite India despite the Pakistan strong objections and threat to boycott the events. Correct. Then February 2020 में the UAE issued an operating license for the Arab world's first nuclear power plant, paving the way for it to start production in the 2020. Then UAE का मार्स मिशन जो जुलाई 2020 में है कि UAE launched a Mars probe named Amal Hope from Japan, marking the Arab world's first interplanetary missions. Clear है? ये है यूएई के recent developments. Then after सितंबर 2020 में क्या होता है कि जो आपका यूएई है वो साइन करता है अब्राहम अकॉर्ड विद इजराइल और the Bahrain, which is the first Arab Israel peace deal in the 26 years. कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स यहाँ पे, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट रखी जाएंगी। क्लियर है? और जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं हमारे पास current affairs से भी आगे ज़्यादा हैं, but due to the time मैं आज का सेशन यहीं तक रोकता हूं स्टूडेंट्स, और होप करूंगा कि आपको ये वाला सेशन भी काफ़ी अच्छा लगा होगा। सो प्लीज़ इसको मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करें और व्यू करें, और कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। क्लियर है? क्योंकि मैं डेली बेसिस पे आपके कमेंट्स को चेक कर रहा हूँ, और कोई डाउट रहेगा तो नेक्स्ट सेशन में आपके डाउट्स को क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगा। Thank you students.